इस वक्त हम सफास्तल के ठीक बगल में बने हुए हेली पैट के पास मौजूद है और आप यहाँ पे देख सकते हैं हजारों हजार की संख्या में कार्द करता प्रधान मंत्री मोदी का इंतजार कर रहे हैं आप यह नजारा देख सकते हैं अब से कुछ देर के बाद प्रधान मंत्री मोदी का हेलिकॉप्टर यहां हेलिपैट पे उतरने वाला है और आप देख सकते हैं कार करता और तमाम लोगों में यह उसा देखिए यह कहा जा रहा है बार बार यह नाउंस्मेंट की जा रही है कि पस्चिम बंगाल में चुनावी आगाज के लिए प्रधान मंत्री मोदी ने आराम बाग को ही चुना है हलाकि कल एक बार फिर से प्रधान मंत्री मोदी पहुचेगे क्रिशना नगर और वहां भी हजारों करोड के परियोजनाओं का उद्गाटन करेंगे लेकिन आप देख सकते हैं यहाँ पे तमाम कार्जकरदाओं में जोस और उच्छा की का ये आलम है और ये भी कहा जा रहा है कि आज की तारीक यानि की आज की तारीक को प्रधान मंत्री मोदी ने पस्चिम बंगाल में चुनावी संखनात कर दिया है और चारो तरफ हजारो हजार के संख्या में लोग प्रधान मंत्री मोदी का इंतजार कर रहे हैं कामरामेन सूरज पांडे के साथ स्री निवास आराम बाग पस्चिम बंगाल